जय माता दी दोस्तों, नवरात्रि के दूसरे दिन माता के दूसरे स्वरूप मां ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। आज हम बात करेंगे कि माता ब्रह्मचारिणी का स्वरूप कैसा है, माता की किस प्रकार से पूजा करनी है और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि किस मंत्र से माता ब्रह्मचारिणी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पे कृपा बरसाती हैं। साथ ही हम ब्रह्मचारिणी की कथा भी जानेंगे। नवरात्रि के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी को समर्पित होता है। मां ब्रह्मचारिणी की आराधना से शक्ति, त्याग और संयम, वैराग्य में वृद्धि होती है और शत्रुओं को पराजित कर उन पर विजय प्रदान करती हैं। माता हर मनोकामनाओं को पूरी करती हैं, जीवन में आने वाली सारी परेशानियों को दूर करती हैं। मां ब्रह्मचारिणी की पूजा का विशेष महत्व है। मां ब्रह्मचारिणी नाम का अर्थ तपस्या और चारिणी यानी आचरण से है, यानी शुद्ध आचरण वाली। मां ब्रह्मचारिणी को तप का आचरण करने वाली देवी माना गया है। अब हम जानेंगे कि मां ब्रह्मचारिणी का स्वरूप कैसा है। मां ब्रह्मचारिणी के दाहिने हाथ में तप की माला और बाएं हाथ में कमंडल है। मां ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से जीवन में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम प्राप्त होता है। मां ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से आत्मविश्वास में भी वृद्धि होती है। दोस्तों, जीवन में सफलता पाने के लिए आत्मविश्वास का होना बहुत जरूरी है और साथ ही संयम का होना बहुत जरूरी है। माता ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से संयम और आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। मां ब्रह्मचारिणी की कृपा प्राप्त होने से व्यक्ति संकट से भी मुक्त होता है। चलिए देखते हैं कि नवरात्रि के दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी की पूजा कैसे करनी है। सबसे पहले प्रातः उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण कर पूजा स्थल पर बैठें। माँ दुर्गा के स्वरूप माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा करें। उन्हें अक्षत, फूल, रोली, चंदन आदि अर्पित करें। माँ को दूध, दही, घृत, मधु और शक्कर से स्नान कराएं। माँ ब्रह्मचारिणी को पान, सुपारी, लौंग भी चढ़ाएं। इसके बाद मंत्रों का उच्चारण करें, हवन कुंड में हवन करें और साथ ही इस मंत्र का जाप करते रहें। ओम ब्राम ब्रीम ब्रूम ब्रह्मचारिणे नमः। आप इस मंत्र का इक्कीस इक्यावन एक सौ एक जितना हो सके इसका जप करें। अब मैं माता ब्रह्मचारिणी की कथा बता रही हूँ।
पूर्व जन्म में मां ब्रह्मचारिणी पर्वतराज हिमालय की पुत्री थी। भगवान शंकर को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए मां ब्रह्मचारिणी ने कठोर तप किया, इसलिए इन्हें ब्रह्मचारिणी कहा गया। ब्रह्मचारिणी ने एक हजार वर्ष तक फल फूल खाकर बिताए और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। इसके बाद माता ने कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप को सहन करती रही। टूटे हुए बेलपत्र खाए और भगवान भोलेनाथ की आराधना करती रही। भोलेनाथ प्रसन्न नहीं हुए तो उन्होंने सूखे बेलपत्र खाना भी छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही माता का एक नाम अपर्णा भी पड़ा। मां ब्रह्मचारिणी कठिन तपस्या के कारण बहुत कमजोर हो गई। इस तपस्या को देखकर सभी देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी प्रसन्न हुए और मनोकामना पूर्ण होने का आशीर्वाद दिए। तो दोस्तों, ये थी माता ब्रह्मचारिणी की कथा। आपको यह कथा कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं कुछ और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।